हेलो गाइस, आज हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, वो है excel. तो excel के अंदर हम ये देखेंगे कि excel होता क्या है, इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसके फार्मूले क्या हैं, हम इसको मैनेज कैसे करते हैं। तो हर एक चीज पे हम बारीकी से ध्यान देंगे। तो सबसे पहली चीज excel देखिए, ये है एक excel. आपको कैसे पता excel है या हमें कैसे मालूम? सिंपल, excel के अंदर रोज एंड कॉलम का कॉम्बिनेशन होता है, जिसे कहते हैं कॉलम, ठीक है, और इसे कहते हैं रो, जो लेफ्ट टू राइट जाता है। और ये लाइन देखिए आपस में एक दूसरे से इंटरसेक्ट हो रहा है, यानी ये दोनों लाइन आपस में कट रही है, रो एंड कॉलम। और इनके काटने के बाद जो बचता है आता है हमारे पास, उसे सेल कहते हैं। ये स्मॉल स्मॉल सेल है, ठीक है। हमने नर्सरी क्लास में मैथमेटिक्स जिस कॉपी में की है, मैथ्स की क्वेश्चन, मैथ्स का ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट किया, वो तो आप जानते ही हैं, सेम डिटो वही चीज ये है। तो हम इसके अंदर एक marksheet जनरेट करेंगे। को आप मान लीजिए कि अगर आपके पास ये marksheet है और आपको ये marksheet जनरेट करनी आ गई, तो ये समझ लीजिए excel के बहुत सारे फंक्शन आपको आ गए। तो हमारे पास देखिए, हम एक marksheet जनरेट कर रहे हैं, ठीक है। marksheet के अंदर हमने कुछ कॉलम्स लिए हैं, तो देखिए कॉलम्स ए टू एल तक हमने कॉलम्स लिए हैं, कुछ रोज फीड किए हैं, वन टू टेन तक हमने कुछ रोज लिए हैं। इसके अंदर हमने क्या क्या डाले हैं, तो देखिए हमने रोल नंबर, नेम, हमने कुछ मार्क्स फीड किए हैं, हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, ईवीएस और कंप्यूटर के। बट हमने देखिए बाकी के हमने फंक्शन छोड़ दिए, जैसे total, percent, division, grade and rank, और साथ में हमने कुछ फंक्शन लिए, count, max, min and average. हमने ये कुछ फंक्शन लिए, तो हमने इसमें वैल्यू क्यों नहीं डाली? रीजन कि जिसमें हमें वैल्यू एंटर करनी चाहिए तो हम उन इनपुट बॉक्सेस में हम वैल्यू पहले ही ऑलरेडी इनपुट कर चुके हैं। बट ये सारे के सारे क्या है, हमारे रिजल्ट है, और ये रिजल्ट ऑटोमेटिक जनरेट होनी चाहिए। जैसे ही आपने मार्क्स फीड किए तो ये सारी की सारी चीज ऑटोमेटिक जनरेट होनी चाहिए। हमने फार्मूला भी फीड नहीं किया और ना इसमें कोई डाला है। जब भी ये सेल आपका जो इस सेल पे रहता है, ठीक है, उसे हम बोलते हैं एक्टिव सेल। कौन सा सेल? एक्टिव सेल, कि जो अभी वहां पे एक्टिव है, हम कुछ लिखेंगे तो वो उसी सेल में एंटर होगा। तो देखिए हमें यहाँ पर सारे फॉर्मूले पुट करने। तो सबसे पहला formula किसमें पुट करेंगे, हमें हमारे पास मार्क्स हैं, देखिए मार्क्स है तो मार्क्स के हमें टोटल निकालने, तो हम अपने कर्सर को यहाँ पे जाके क्लिक करेंगे और इसको हम क्या बना देंगे, एक्टिव सेल। ओके, तो हम टोटल में आए, हम सबसे पहले टोटल के अंदर क्या लिखेंगे, formula. कि हमने formula फीड किया और ये मार्क्स सारे ऐड हो गए। तो हमें फॉर्मूले लिखने से पहले excel की खास बात, जब भी कोई formula लिखा जाता है तो आपको इक्वल्स टू का साइन एंटर करना पड़ेगा। विदाउट इक्वल्स टू के ये टास्क परफॉर्म नहीं होगा। तो हमने इक्वल्स टू लिखा, हमें क्या करना है टोटल में, इस वाले बॉक्स में क्या करना है, हमें सम करना है। तो हमने लिया सम, सम फंक्शन लिया और ब्रैकेट ऑन किया, सम और ब्रैकेट ऑन किया। और देखिए ब्रैकेट जब ऑन करते हैं तो आपको क्या, ये सेल देखिए, ये नाइन जो है मार्क्स, ये कौन से सेल में, आप कहेंगे सी टू। पहले हम कॉलम को काउंट करते हैं और फिर रोज को। तो देखिए सी यहाँ पे आया C two, okay C two, फिर ऐसे D two, E two, F two, G two, ये सारे मार्क्स ये सारे एक ही रोज में है, बट सेल्स देखिए कॉलम के थ्रू क्या हो रहे, चेंज हो रहे। तो क्या हम यहाँ पे लिखेंगे C two plus, D two plus, E two plus, F two plus, G two plus, तो कोई ज्यादा नहीं हो गया? क्योंकि अगर सपोज कि आपको हंड्रेड वैल्यू है तो आप ऐसे ऐड करेंगे, रॉन्ग। आप ऐड कर सकते हैं बट टाइम पीरियड ज्यादा लग जाएगा, कहीं एरर आ सकती है। इसीलिए आपको सिर्फ सम मेथड एक याद होना चाहिए। सम मेथड की खास बात, आपको इसमें सिर्फ और सिर्फ दो सेल के एड्रेस याद रखने हैं, एक स्टार्टिंग और दूसरा एंडिंग। तो यहाँ पे देखिए हमें कुकू के सारे मार्क्स ऐड करके टोटल में जोड़ने। तो कुकू का पहले सेल का एड्रेस क्या है, हिंदी का आप कहोगे सी टू, तो हमने लिख दिया सी टू। अब हमें लास्ट सेल पे जाना है। लास्ट सेल कौन सा है, कंप्यूटर वाला जी टू। तो हमें लास्ट पे पहुंचने के लिए हम लगाएंगे कॉलन, ओके, और फिर हम यहां पे लिख देंगे जी टू। और जैसे ही आपने एंटर मारा तो यहां पे उसका टोटल शो हो जाएगा। ठीक है, तो आपको सिर्फ स्टार्टिंग और एंडिंग याद करना है। अब हम निकालते हैं परसेंट। परसेंट किससे निकलता है? परसेंट निकलता है टोटल से। ठीक है, तो टोटल का सेल का एड्रेस क्या है, हमें कुकू का ही निकालना है, बाकी तो हम ड्रैग कर देंगे, खींच देंगे, यानी सब में फार्मूला तो आ ही जाएगा। तो टोटल का जो सेल है वो है सेल नंबर एच टू। अब हम एच टू को पकड़ के चलेंगे क्योंकि सारे के सारे परसेंट है, ठीक है, वो एच टू से ही निकलेंगे यानी टोटल से। तो देखिए हमने लिखा परसेंट, हमें परसेंट फाइंड आउट करना है। तो आप जानते हैं हमें इस सेल में हम क्लिक करेंगे और इस सेल को हम एक्टिव करेंगे। तो इस सेल में हम formula लिखेंगे is equal to, equals to लिख दिया, और इसमें हमने कहा आप ब्रैकेट यूज कर लो। formula क्या है, आप मालूम है जब आपको मार्क्स मिलते हैं तो आप कहते हैं हमें इतने मार्क्स मिले कितने में से, ठीक है, तो ऑब्टेन मार्क्स, ठीक है, कितना होता है और गेटिंग मार्क्स कितना होता है। तो देखिए हम क्या लिखेंगे, जो हमारे इस सेल में मार्क्स आया उसे हम बोलते हैं एच टू, यानी एच टू हमारे मार्क्स इस एड्रेस पे, याद रखना वैल्यू को कभी हम नहीं लिखते, हम सिर्फ एड्रेस लिखते हैं। हमने एच, एच टू लिखा और इसको मल्टीप्लाई कर दिया हंड्रेड से, ओके। और फिर बताइए कि हम डिवाइड किससे करेंगे, हमें डिवाइड भी तो करना है। डिवाइड हम उससे करेंगे जिनसे, जितने में से हमें मार्क्स मिले हैं। देखिए ये टेन टेन के टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, यानी हमारे पास टोटल मार्क्स कितने थे फिफ्टी, तो हमने फिफ्टी से डिवाइड कर दिया, तो उससे क्या निकला हमारा परसेंट निकला। ये हमारा परसेंट का formula है। अब हमें डिवीजन निकालना है। आप डिवीजन जानते हैं डिवीजन क्या होता है? डिवीजन ये होता है कि कभी भी जो परसेंट है वो अगर 60 के बराबर हो या उससे ज्यादा हो तो कौन सा डिवीजन आता है? फर्स्ट आता है। और अगर वो 48 के इक्वल हो या उससे ज्यादा हो तो सेकंड आता है। और अगर आपके 33 के इक्वल हो या उससे ज्यादा हो तो थर्ड आता है। अगर तीनों ना आए तो वो बच्चा फेल हो जाता है। ठीक है, जब तीनों डिवीजन नहीं आएंगे तो ऑब्वियसली वो तो बच्चा फेल हो गया। तो चलिए हम इसका formula लगाते हैं। इसका formula लगाने के लिए हमें कंडीशन यूज करना पड़ेगा, यानी इफ हम डिवीजन के सेल को एक्टिव करेंगे, यानी क्लिक करेंगे और हम सिर्फ और सिर्फ परसेंट को चेक करेंगे। हम कहेंगे, क्या कहेंगे, यहां पे देखिए हमने यहां पे लिखा डिवीजन, और डिवीजन में क्या लिखेंगे तो देखिए हमने लिखा इक्वल्स टू, ओके ये लिया इक्वल्स टू, और हम लिखेंगे इफ, इफ हम कहेंगे यदि, यदि उस बच्चे के 60 के बराबर या उससे ज्यादा आए तो, तो हम यहां पे ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे और हम यहां पे लिखेंगे हमारा परसेंटेज का सेल कहां है, आपने तो बताया ही नहीं। परसेंट का सेल का एड्रेस है आई टू, आई टू है ना, क्योंकि हमें परसेंट से ही तो हमें डिवीजन निकालना है। तो हमने कहा कि आई टू, अगर आई टू में जो परसेंटेज है वो ग्रेटर देन है और इक्वल्स टू है किसके, 60 के, तो कॉमा लगाएंगे। कॉमा के बाद अगर स्टेटमेंट ट्रू है तो ट्रू पोर्शन पे जाके हम लिखेंगे फर्स्ट डिवीजन और डबल कोट क्लोज। ओके, इसी चीज को हम रिपीट करेंगे। देखिए यहां पे कॉमा लगा देंगे और इसी चीज को हम रिपीट करेंगे, इस लाइन को, ये क्वेश्चन नहीं, इसी लाइन को हम रिपीट करेंगे अगेन एंड अगेन। तो मैं यहां पे कुछ नीचे लिख देता हूं, ठीक है। कॉमा के बाद हम कॉमा के बाद लिखेंगे, मैं यहां पे नीचे लिखता हूं if I two greater than equals to 48%, okay, 48% के बराबर या उससे ज्यादा हो तो कौन सा डिवीजन आएगा, second division. Okay, second division आएगा। फिर अगेन कॉमा, देखिए हमने वही का वही लिख दिया। अब थर्ड डिवीजन के चेक करेंगे, इफ आई टू में जो परसेंटेज है वो 33 के बराबर या उससे ऊपर है तो डबल कोट में क्या आएगा, थर्ड डिवीजन, ओके, फिर कॉमा। देखिए सारे कोडिंग एक ही है। और अगर तीनों डिवीजन ना आए तो, तो ये ट्रू पोर्शन था। कॉमा करने के बाद उसके लिए कंडीशन लगानी जरूरी नहीं है, आप तो बस डबल कोट में क्या लिख दीजिए, फेल, फेल लिख देंगे। आप कितने ब्रैकेट क्लोज करने हैं, वन टू थ्री, तो आप यहाँ लिख दीजिए वन टू थ्री। तो ये आपका डिवीजन का formula आ गया। अब हम बात करते हैं ग्रेड की। आप ग्रेड तो जानते ही हैं, ग्रेड कैसे होता है। देखिए अगर जो हमारा परसेंटेज है वो 90 से ऊपर आया तो हमें क्या मिलेगा, ए प्लस। अगर परसेंट ग्रेटर देन 80 है तो क्या आएगा, ए। और अगर परसेंटेज 70 है, उससे ज्यादा है तो बी प्लस। और अगर परसेंट 60 से ऊपर है तो बी, और अगर परसेंट 50 से ऊपर है तो सी, और परसेंट 33 से ऊपर है या इक्वल्स टू है तो क्या मिलेगा, डी। और अगर ये नहीं है तो ऑब्वियसली क्या आएगा, ई, और ई का मतलब होता है फेल। तो चलिए हम ये कोडिंग लिखना स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ पे ग्रेड में जाएंगे और सेल को हम अगेन एक्टिव करेंगे और इस सेल पे इक्वल्स टू के साइन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो हमने लिखा ग्रेड, तो ग्रेड में क्या लिखेंगे, हमने इक्वल्स टू का साइन लिया और कंडीशन लगाया। इफ, जब भी ऐसी सिचुएशन आती है तो कंडीशन आती है, तो हमने एक ही लाइन याद रखना, एक ही लाइन सब में लिखेंगे। तो हमने लिखा इफ, और हमारा परसेंट कहाँ है, अगेन आई टू में, क्योंकि ग्रेड भी तो परसेंट पे डिपेंड करता है। तो हमने कहा आई टू में जो परसेंट है वो अगर 90 से ऊपर हुआ तो डबल कोट में क्या आएगा, ए प्लस, ओके आ गया, और फिर कॉमा। हम इस लाइन को कॉपी करेंगे और अगेन पेस्ट कर देंगे। तो देखिए हमने ए प्लस के लिए किया, अब हम करेंगे इफ, और अगर आई टू का जो परसेंटेज है वो 80 से ऊपर हुआ तो क्या आएगा, ए। हमने ए लिखा और कॉमा, देखा वही लाइन हमने अगेन लिख दी, ठीक है। फिर अगेन इफ, अगर आई टू का जो परसेंट है वो 70 से ऊपर है तो क्या आएगा, बी प्लस, ओके, फिर कॉमा कॉपी और फिर पेस्ट मारते हैं यहाँ पे यही कोडिंग। इफ अगर आई टू का जो परसेंटेज है वो 60 से ज्यादा है तो क्या आएगा, बी आएगा, ओके कॉमा। फिर अगेन इफ आई टू का परसेंटेज अगर 50 से ऊपर है तो क्या आएगा, डी, ओके, एंड क्या आएगा, सी।
And next again if किसके लिए, इसके लिए, क्योंकि हमने सबके सबके लिए निकाल दिया। ओके, फिर हम कहेंगे आई टू में अगर परसेंटेज 33 के बराबर, क्योंकि 33 से हम ज्यादा कर देंगे तो 33 कहाँ जाएगा, इसलिए इक्वल्स टू भी लगाना जरूरी है। 33% से ज्यादा है तो क्या आएगा, डी। ओके, और कॉमा। आप कहोगे ई के लिए क्या कोडिंग लिखनी जरूरी है? नहीं, क्योंकि कोडिंग तो हमने बाकी के लिए लिख दी। ई तो अगर फेल हो गया तो, अगर ये सारे के सारे कोई भी सेलेक्ट नहीं हुए, ये कंडीशन नहीं आई, तो लास्ट में क्या आएगा, डबल कोट में डाल दो ई। ओके, अब बताइए हमें कितने ब्रैकेट क्लोज करने हैं, 1 2 3 4 5 6 ब्रैकेट। तो आप 6 ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए, 1 2 3 4 5 6। ओके, तो ये बहुत इजी कोडिंग है। सिर्फ हमने ये चीज ली, इसको कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट मार दीजिए और सिर्फ आप इसमें चेंज क्या कर दीजिए, एक ग्रेड और एक परसेंट की वैल्यू, बाकी तो एज इट इज है। अब हम बात करते हैं रैंक की। रैंक का मतलब है कि जिसके सबसे ज्यादा मार्क्स आते हैं तो उसकी पोजीशन क्या होती है क्लास में। ज्यादा नंबर वाले की फर्स्ट रैंक होती है, उससे कम वाले की सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ऐसे रैंक क्रिएट होती है। अगर आपके पास ये है marksheet तो इसमें रैंक हम कैसे डालेंगे, यानी ऑटोमेटिक रैंक जनरेट हो जाए, हमें फाइंड आउट नहीं करनी, हमें कैलकुलेटर यूज नहीं करना, ऑटोमेटिक आना चाहिए। तो कैसे, तो देखिए हम यहाँ पे रैंक वाले कॉलम में जाएँगे और इसके सेल को सेलेक्ट करेंगे, यानी एक्टिव करेंगे, और हम यहाँ पर क्या करेंगे, formula लिखेंगे रैंक में। तो रैंक का formula क्या है, देखिए हमने इक्वल्स टू लगाया और आर ए एन के क्या लिखा, रैंक, और यहाँ पे ब्रैकेट स्टार्ट किया। तो सपोज कीजिए मुझे कुकू की रैंक निकालनी है, तो रैंक किसे मार्क्स से निकालेंगे? नहीं, हम परसेंट से निकालेंगे। जिसके परसेंट ज्यादा है उसके क्या होंगे, आप मार्क्स में भी निकाल सकते हैं, मार्क्स से भी निकाल सकते हैं, लेकिन हम परसेंट जब कैच कर रहे हैं तो हम परसेंट ही कंटिन्यू करेंगे। तो परसेंट जिसके ज्यादा होंगे उसके हिसाब से क्या होगा, रैंक बनेगी। तो हमने कहा कि कुकू की परसेंट किसमें है, आई टू में है, तो हमने पहले आई टू लिखा और कॉमा किया। ओके, अब इस आई टू यानी इस परसेंट को उस परसेंट की सीरीज से कंपेयर करेंगे। आप कहोगे परसेंट की सीरीज, हाँ परसेंट की सीरीज, जो परसेंट की सीरीज है वो स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग परसेंट तक है, तो इसे हम सीरीज कहते हैं, यानी रेंज। देखिए ये रेंज है, हम इस रेंज को सेलेक्ट करेंगे तो आई टू वापस से आएगा, यानी I two colon I कहां तक है, फाइव तक है, हमने आई फाइव कर लिया। ओके, फिर हमने कॉमा लगाया। तो ये देखिए, ये देखिए, ये है हमारी रेंज आई टू से आई फाइव तक, इसमें सब परसेंटेज है। हमने पहला सेल लिया, ये सेल इसी रेंज के अंदर क्या होगा, कंपेयर होगा, और फिर आपके क्या आएंगे, रैंक आएगी। अब रैंक निकालने के दो तरीके, असेंडिंग या डिसेंडिंग। तो आप डिसेंडिंग के लिए क्या लेंगे, जीरो, या फिर आप वन लीजिए। तो ये असेंडिंग और डिसेंडिंग के लिए ही होता है। ओके, और आप इसको जैसे इंटर मारेंगे तो जो कुकू की रैंक है वो फाइंड आउट हो जाएगी, बाकी आप ड्रैग कर दीजिए। लेकिन इसमें एक एरर है, एरर ये कि अगर आई टू को आपने ड्रैग किया इस कोडिंग को, तो आई टू से I three, I four, I five हो जाएगा, ये ठीक है। बट जो यहाँ पे देखिए रेंज है ये भी आगे फॉरवर्ड हो जाएगा, यानी इसकी जो एड्रेस है वो सब चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आई टू और आई फाइव रेंज रहनी चाहिए क्योंकि हमें इसी रेंज में सब कंपेयर करना है। लेकिन जैसे आप ड्रैग करेंगे आई टू से I three हो जाएगा, आई फोर हो जाएगा, आई फाइव हो जाएगा, और यहाँ पे भी ये आई सिक्स, आई सेवन ऐसे हो जाएगा। तो हम चाहते हैं कि हमारी रेंज चेंज ना हो, तो हम क्या करेंगे, ये जो नंबर है आई टू तो वैसे का आई तो वैसे का वैसा ही रहेगा, बस हमें नंबर से पहले डॉलर का साइन लगाना है और डॉलर के साइन के बाद हम नंबर लिख देंगे, तो डॉलर और नंबर, इससे क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट बन जाएगा, ये मूवेबल नहीं होगा, यानी डायनेमिक नहीं होगा। ये जो फिक्स्ड हो गया तो फिक्स्ड हो गया। ओके, डॉलर से क्या होता है, वो कांस्टेंट हो जाता है। अब हम निकालते हैं काउंट। काउंट का मतलब है कि उस हमारी जो सेल की रेंज है उसमें कितनी वैल्यू है। कैसे, देख, देखिए हमने लिखा count, C O U N T count. तो काउंट में हमें क्या करना है, हमें जैसे सपोज कीजिए हमारे पास यहाँ पे हिंदी फोर मार्क्स है, तुमको फोर कैसे, वन टू थ्री फोर, यानी हिंदी के चार बच्चों ने पेपर दिए, तो उसे काउंटिंग कहते हैं। सपोज कीजिए किसी ने पेपर नहीं दिया, तो अब बताइए हमारे पास हिंदी के कितने मार्क्स है, वन टू थ्री। तो काउंट इसीलिए आता है कि वो काउंट किया जाए। तो देखिए हमें, हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगेन हमें इस सेल को एक्टिव करना है क्लिक करके। ओके, इस सेल में हमें इक्वल्स टू का साइन, फिर काउंट लिखना है, C O U N T count. Okay, count करके हमें उस सेल की रेंज लिखनी है। देखिए हिंदी की रेंज कहां से है, यहां से लेकर नीचे तक, तो हम ये रेंज सेलेक्ट कर लेंगे। तो देखिए पहला वैल्यू कहां है, फर्स्ट वैल्यू कहां है, सी टू में, हमने सी टू लिया, फिर कॉलन लगाया, लास्ट रेंज कहां है, लास्ट रेंज की यानी लास्ट वैल्यू कहां है, सेल, यानी लास्ट सेल कौन सी है, सी फाइव, तो हमने सी फाइव ली, लिया, ओके, और एंटर मारा। तो इससे क्या होगा कि यहाँ पे काउंट आ जाएगा। अगर फोर है तो फोर आ जाएगा, अगर थ्री है, कोई एब्सेंट है तो उसके हिसाब से यहाँ पे क्या होगा, काउंट करके शो कर दिया जाएगा। ऐसे ही मैक्स वैल्यू, हमने मैक्स लिया, मैक्स में भी सेम एज इट इज, आपको सिर्फ एम ए एक्स लिखना है और एक्यूरेट जैसे हमने यहाँ पर रेंज दी है वैसे हम मैक्सिमम को एक्टिव करके यहाँ पे इक्वल्स टू लिख कर रेंज प्रोवाइड करा देंगे। तो यहाँ पे भी C two colon C five है। रीजन आप जानते ही हैं क्योंकि ये जो मैक्सिमम इस सेल की एड्रेस सी में है, तो इसीलिए ये, फिर इसके बाद इसका निकालो डी का, फिर ई का, एफ का। मैक्सिमम में भी अब minimum M I N same as it is, minimum का भी निकालना है तो मिनिमम में भी मैक्सिमम का अपोजिट होता है, हम मिन लिखेंगे और C two and C five और एंटर मार देंगे। तो देखिए मैक्सिमम में इस सेल के अंदर इस रेंज में जो सबसे ज्यादा वैल्यू है, बड़ी वैल्यू, वो शो कर देगा। जैसे इस सेल में नाइन है तो यहाँ पे नाइन आ जाएगा। और मिनिमम में इस पूरी रेंज में जो सबसे स्मॉलेस्ट होगा वो शो कर देगा। सबसे स्मॉलेस्ट क्या है, फोर है, तो फोर आ जाएगा। बट एवरेज में क्या होगा तो देखते हैं। एवरेज में आप जानते ही हैं फॉर्मूला क्या होता है, sum of the value upon count of the value. यानी अगर मुझे इस सेल का एवरेज निकालना है इस सेल पे, तो मैं क्या करूंगा, ये देखिए ये पूरी रेंज है, तो इसे हम क्या करेंगे, हम ऐड करेंगे, ऐड सम करेंगे और डिवाइड करेंगे कि हमारे पास वैल्यू कितनी है, one two three four, four value है, और सबको ऐड करना यानी सम करना, इसे बोलते हैं सम ऑफ द वैल्यू और काउंट ऑफ द वैल्यू। इसे डिवाइड करेंगे तो एवरेज निकल आएगा। तो देखिए हम यहाँ पे सेम एज इट इज क्या लिखेंगे, फॉर्मूला क्या लिखेंगे, average A V E R E G E और ब्रैकेट में रेंज। तो पहली वैल्यू सी की कितनी है, सी टू, हमने सी टू लिखा और एंडिंग वैल्यू के लिए कॉलन और फिर सी फाइव, सी फाइव ये लिख देंगे तो क्या होगा, यहाँ पे एवरेज आ जाएगा। तो अप्रोक्स की टीचर ने हर बच्चे को एवरेज कितने मार्क्स दिए।
हम एक्सेल में यहाँ पे हम लेंगे रोल नंबर, फिर इधर लेंगे नेम, फिर हम कुछ सब्जेक्ट ले लेते हैं जैसे हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, फिर maths, EVS and computer, five subject enough है। फिर हमने लिया टोटल, टोटल के बाद परसेंट मार्कशीट बनाने के लिए फिर हम लेंगे division, D I division, okay. Division के बाद क्या आता है, ग्रेड, हमने लिखा ग्रेड, ग्रेड के बाद रैंक, क्योंकि अगर हमें मार्कशीट बनानी है तो ये सारी चीज़ें तो आना ज़रूरी है। फिर उसके बाद रोल नंबर में हमने कुछ नंबर लिए 101, 102, 103, 104, हमने ये लिया। और हमारे जो नेम में है कुछ स्टूडेंट के नाम डाल देते हैं, जैसे कुकू हो गई, शिबू हो गया, विद्या एंड नेहा, ये हमारे कुछ स्टूडेंट हो गए। और हमने इनके अंदर कुछ मार्क्स फीड कर दिए और साथ में हम कुछ फंक्शन भी यूज़ करना चाहते हैं, जैसे काउंट हो गया, count function, maximum, okay, maximum function, फिर मिनिमम मिनिमम फ़ंक्शन हो गया और हमने साथ में एवरेज भी ले लिया। ओके, हमने कुछ फ़ंक्शन ले लिए। तो हम अपनी marksheet में हम क्या करते हैं, इसको बाउंड्री वॉल कर देते हैं, ठीक है। फिर हमें पता रहेगा कि हमें कोडिंग कहाँ कहाँ करनी है। हमने यहाँ पे बाउंड्री कर ली। ओके, अब देखिए हमें यहाँ पे कोडिंग करनी है। तो सबसे पहले हम टोटल की बात करते हैं। जैसे हम टोटल में आते हैं तो टोटल के अंदर क्या करते हैं, एक कोडिंग लिखते हैं इज इक्वल टू, फिर हम लिखेंगे सम। ओके, हमारा सम फ़ंक्शन आ गया और साथ में हमें इतने सारे नंबर ऐड करने, तो हम स्टार्टिंग जैसे ये जो नाइन है हिंदी के नाइन, इसका सेल नंबर है सी टू, तो हमने यहाँ पे लिख दिया सी टू। तो देखिए ब्लू कलर में ये मेंशन हो गया। फिर इसके बाद लास्ट मार्क्स किसके हैं, कंप्यूटर के, तो वहाँ तक पहुँचने के लिए हम लगाएँगे कॉलन, क्योंकि स्टार्टिंग और एंडिंग तक हमें जाना है तो बीच में कॉलन का साइन आएगा। तो एंडिंग है कंप्यूटर, कंप्यूटर के एट नंबर के सेल का एड्रेस क्या है, जी टू, तो हमने लिखा जी टू और ब्रैकेट क्लोज। जैसे हमने एंटर मारा थर्टी फोर हो गया। सपोज कीजिए कि हमने यहाँ पे मैथ्स लिया, मैथ्स में हमने अगर सपोज का एट मार्क्स डाल दिए तो देखिए थर्टी फोर में जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये थर्टी एट हो गया। ओके, तो हम इसको ड्रैग कर देंगे क्योंकि हमें formula बार बार लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमने ये देखो, ये, ये, ये देखो ये क्या बिगेस्ट प्लस है, और जैसे हम इसके कॉर्नर पे लेके जाते हैं ये स्मॉल प्लस हो जाता है। तो जैसे जैसे इसको प्रेस करो और ड्रैग करो तो देखिए सब में एक formula प्रेस हो गया। तो ये हमारा formula था टोटल का। अब हम परसेंट भी जाते हैं। परसेंट किसका निकलता है, परसेंट तो टोटल का निकलता है, ठीक है। तो हमें परसेंट निकालना है तो हम लिखेंगे is equals to, equals to के बाद हमने डाला ब्रैकेट। ओके, फिर ब्रैकेट में हम टोटल मार्क्स, हमें कुकू के परसेंट निकालने हैं, तो हम क्या करेंगे थर्टी एट जो टोटल मार्क्स है इसके सेल नंबर क्या है, इसका सेल नंबर है एच टू, तो हमने लिखा एच टू। तो देखिए ये सेलेक्ट हो गया। एच टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से और डिवाइडेड बाय कितने नंबर का पेपर हुआ, ये टेन टेन मार्क्स का, ten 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 ten, ये टोटल फिफ्टी मार्क्स का पेपर था। तो डिवाइड बाय क्या करेंगे फिफ्टी, जितने का भी हो आप उतने से डिवाइड कर दीजिए। तो देखिए ये हमारा परसेंट आ गया सेवेंटी सिक्स। सेम हमें सारे परसेंट निकालने, तो हम इसको होल्ड करेंगे और नीचे तक ड्रैग कर देंगे। तो देखिए सबका परसेंट निकल गया। अब बात आती है डिवीजन की। डिवीजन में हम formula कौन सा लगाएँगे, वो है इफ वाला। जैसे हम लिखते हैं इज इक्वल टू, याद रखिएगा डिवीजन परसेंट पे डिपेंड करता है। ओके, तो हमने कहा इफ़ और ब्रैकेट लगाया, और ब्रैकेट लगाया तो परसेंट हमारा कहाँ पे आई टू में। हम पहले आई टू, हमने कहा आई टू, देखो सेलेक्ट हो गया, आई टू ग्रेटर देन या इज इक्वल टू है सिक्सटी परसेंट के, ठीक है, सिक्सटी के। तो, तो डबल कोट के अंदर क्या आएगा, लिखा होगा फर्स्ट डिवीजन, डिवीजन के बाद हमने लिखा कॉमा, और फिर वापस हम कंडीशन चेक करेंगे किसके लिए, सेकंड डिवीजन के लिए। फिर अगेन हम ब्रैकेट लगाएंगे, हमने कहा कि जो आई टू है वो ग्रेटर देन हो इक्वल्स टू हो फोर्टी एट की, ठीक है, कॉमा करेंगे और देखिए हमारे यहाँ पर, यहाँ पर हमारे एड्रेस बार में क्या आ रहा है, कोडिंग लिखी हुई आ रही है। तो हम डबल कोट में लिख देंगे यहाँ पर second division, okay, second division, फिर कॉमा करेंगे, कॉमा करने के बाद फिर हम लिखेंगे थर्ड डिवीजन के लिए कोडिंग। देखो एक ही कोडिंग वही रिपीट हो रही है। तो हमने कहा कि जो आई टू में हमारी परसेंट है वो ग्रेटर देन हो और इक्वल्स टू थर्टी थ्री के, तो बच्चे के क्या आएंगे, थर्ड डिवीजन मिलेगा उसको, ठीक है। और चलिए अगर तीनों डिवीजन नहीं आए तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा, वो बच्चा फेल हो जाएगा। ओके, तो देखिए हमारे पास कितने ब्रैकेट है, वन टू थ्री, तो हमें थ्री ब्रैकेट क्लोज करने हैं, ठीक है। तो हमने लास्ट में आए और लास्ट में हमने थ्री ब्रैकेट एंटर किया और इसके बाद देखिए फर्स्ट डिवीजन, वापस से हमें क्या करना है, इसको प्लस पकड़ना है और जहां तक स्टूडेंट है वहां तक ड्रैग करना है। तो देखिए सबके फर्स्ट डिवीजन, सपोज कीजिए किसी के मार्क्स कम है, तो देखिए जैसे हमने मार्क्स चेंज किए तो ये सेकंड डिवीजन में कन्वर्ट हो गया। अब बात है ग्रेड की। ग्रेड में हम वही कंडीशन यूज करेंगे इफ पे, क्योंकि यहाँ पे ग्रेड में कंडीशन बहुत लंबी चलेगी। तो हमने कहा वही परसेंटेज पे कि आई टू में जो हमारे पास क्या है परसेंटेज है वो नाइन्टी से अबाउ है, तो बच्चों के क्या आएंगे, वो आएगा ए प्लस। ओके, फिर ब्रैक कॉमा, कॉमा के बाद हम अगेन चेक करेंगे ए के लिए, ग्रेड के लिए। हमने कहा आई टू में जो है वो ग्रेटर देन है एटी परसेंट के, तो यहाँ पे आएगा ए ग्रेड। ओके, फिर अगेन फिर हम वापस से इसी को यूज करेंगे, लिखेंगे। हमने कहा इफ आई टू में जो परसेंटेज है वो सेवेंटी के ऊपर है तो हमारे पास क्या आएगा, बी प्लस। ठीक है, कॉमा करने के बाद फिर अगेन हमने बी के लिए इफ ब्रैकेट अगर आई टू में जो परसेंटेज है वो सिक्सटी से अबाउ है तो क्या आएगा, बी आएगा। ओके, फिर अगेन हमने इफ यूज किया। ओके, और फिर हमने कहा आई टू में जो परसेंटेज है वो।
50 के अबाउ है तो हमने क्या किया, सी किया। ओके, फिर अगेन अब डी के लिए हमने कहा कि आई टू में जो परसेंट है वो क्या है, 33 से अबाउ है। ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा डी। और अगर ये कुछ भी नहीं है ना, A, A plus B, B plus C और डी कुछ नहीं है, तो ऑब्वियसली उस बच्चे के ई आया होगा और वो बच्चा फेल हो जाएगा। ठीक है, ये फॉल्स पोर्शन। तो हमने कितने ब्रैकेट यूज किए, one two three four five six. तो लास्ट में हम सिक्स ब्रैकेट क्या करेंगे, क्लोज करेंगे, one two three four five six और एंटर मारेंगे। तो देखिए बी प्लस आ रहा है। फिर अगेन इसको पकड़ के ड्रैग कर देंगे, देखिए B plus B plus B C आ गया। अब रैंक की बारी, हमने इज इक्वल टू किया और हमने रैंक formula लिखा। हमें किसकी रैंक निकालनी है, परसेंटेज के अकॉर्डिंग ही निकलेगी, तो हमें पहले कुकू की रैंक निकालनी है। तो हमने कहा कि कुकू की परसेंट है आई टू में और फिर कोमा करेंगे, तो आई टू को हम स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक अरेंज करेंगे। कहाँ से, परसेंटेज की जो पूरी सीरीज है वहां से लेके स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक। तो हमने कहा आई टू, आई टू से हमने स्टार्ट किया, जो हमारी रेंज आई फाइव तक जाती है, आई टू से जो रेंज स्टार्ट होती है वो आई फाइव तक जाती है। ओके, और इसको हम क्या करेंगे, डिसेंडिंग ऑर्डर में करेंगे। ठीक है, तो हमने डिसेंडिंग या असेंडिंग आपकी मर्जी जो लेनी है वो ले सकते हैं। तो हमने ये कर दिया और जैसे हमने एंटर मारा तो देखिए कुकू के फर्स्ट रैंक आ रही है और हमने ड्रैग कर दिया, देखिए सबकी फर्स्ट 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 रैंक आ रही है। ये कैसे? तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे कुछ गड़बड़ है। कैसे? देखिए हमने जो इसका एड्रेस है आई टू आई फाइव डाला था रेंज के अकॉर्डिंग। अब दूसरे में देखिए हमने जैसे ही इसको सेलेक्ट किया, देखो ये तो आई थ्री हो गया, जबकि आई थ्री से आई सिक्स रेंज ये हो ही नहीं सकता क्योंकि आई सिक्स पे तो कोई वैल्यू नहीं। तो हम वापस से अपने पुराने वाले में जाएंगे। तो देखिए ये जो रेंज है ये मूव कर रही है, तो हमें मूव नहीं करना, तो इसके लिए हमें डॉलर का साइन लगाना पड़ेगा। तो डॉलर का साइन जैसे ही हम लगाएंगे, ठीक है, तो ये रेंज कांस्टेंट हो जाएगी। तो देखिए वापस हम ड्रैग करते हैं, पकड़ के हमने ड्रैग किया तो देखिए रैंक वन टू थ्री फोर ये रैंक आ गई। क्यों? क्योंकि सेवेंटी सिक्स है। अब जैसे हमने इसमें टू मार्क्स डाल दिए तो देखिए जिसकी फर्स्ट रैंक आनी चाहिए वो फर्स्ट रैंक आ गया, जिसकी सेकंड रैंक सेकंड, जिसकी थर्ड थर्ड फोर्थ फोर्थ। अब हमें काउंट करना है कि टीचर ने मार्क्स दिए टीचर ने, तो हम यहाँ पे लिखेंगे, देखिए हम यहाँ पे काउंट करेंगे कि कित-, हिंदी में कितने बच्चों ने अटेंड किया एग्जाम। तो हमने यहाँ पे लिखा इज इक्वल टू और C O U N T count हमने यूज किया और ब्रैकेट में हम रेंज लिख देंगे। जैसे हिंदी हिंदी के हैं तो हमने यहाँ पे लिखा सी टू से स्टार्ट करेंगे और सी फाइव तक जाएँगे। ओके, तो हमने एंटर मारा तो ये कह रहे कि हम, हम उनके पास फोर हिंदी के मार्क्स थे। अगर सपोज करो हमने एक हिंदी के मार्क्स हटा दिए, देखिए यहाँ पे थ्री आ गया। अगर टू हटा दिए तो यहाँ पे टू हिंदी के मार्क्स हैं। ओके, अब मैक्सिमम में करेंगे। मैक्सिमम में आप जानते ही हैं हमने एम एक्स लिया, मैक्स फंक्शन। ओके, और यहाँ पे वही चीज हम जो रेंज थी वही लिखेंगे, यानी सी टू से सी फाइव तक। और जैसे एंटर मारा तो इसने कहा कि हिंदी में मैक्सिमम नाइन मार्क्स है। ऐसे आप सब में डाल सकते हैं ड्रैग करके। तो इसमें हिंदी में nine nine nine, okay, maximum marks कितने टोटल में थर्टी सिक्स। ठीक है, अब काउंट में भी आप ड्रैग कर सकते हैं, पकड़ के ड्रैग कर सकते हैं, ड्रैग कर दिया। मिनिमम भी सेम एज इट इज, आप इज इक्वल टू का साइन लगाएँगे, एन I am मिन लिखेंगे और यहाँ पे रेंज लिख दीजिए सी टू से कहाँ तक, सी फाइव तक। और हमने एंटर मारा तो देखिए ये फोर आया। अब इसको भी ड्रैग करके खींच देंगे, ये सारे के सारे रेंज आ जाएगी। फिर एवरेज, एवरेज में भी सेम, आप एवरेज जानते ही क्या होता है, V E R A G E average function use करेंगे और ब्रैकेट लगा के सी टू से सी फाइव तक जाएँगे। ओके, और जैसे हमने एंटर मारा तो इसने निकाला सिक्स पॉइंट फाइव एवरेज, जिसको हम बोलते हैं sum of the value upon count of the value, और इसको ड्रैग कर देंगे ऐसे। तो ये हमारी एक पूरी की पूरी एक्सेल शीट में मार्कशीट क्रिएट कर सकते हो। ये जो आपके परसेंटेज है, डिवीजन, ग्रेड, रैंक, ये सब के सब आप इजीली वे में फाइंड आउट कर सकते हैं।
आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट प्रोग्राम में।
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.